Dear student, we have to discuss about the Swedish preschool education for sustainability. हम बात कर रहे हैं प्री स्कूल टीचर्स की और हम बात कर रहे हैं टीचिंग अबाउट सोशल सस्टेनेबिलिटी की। उसके अंदर हमने जो बच्चों को बताना है, उनको बताना क्या है, यूज़फुलनेस। उसके अंदर जो हमारा फोकस है वो हमारा हेल्दी फूड है। हेल्दी फूड जो है वो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एक गोल है, उसका एक पार्ट है। अब मैं आपको इंटीग्रेशन, इसके इंटीग्रेशन समझाने की कोशिश करूँगा। यानी एस डी जीज़ के अंदर गोल दिए गए, उन गोल्स की रोशनी में करिकुलम डेवलप हुआ, उस करिकुलम के अकॉर्डिंगली टीचर्स को ट्रेनिंग दी गई, टीचर्स ने उसके मुताबिक बच्चों के अंदर नॉलेज, स्किल्स और बिहेवियर डेवलपमेंट प्रोसेस को इनकलकेट किया। इसके ऊपर बहुत सारी स्टडीज़ भी की गई, जिसके ऊपर जो है ना ऑस्ट्रेलिया की स्टडी भी आती है, चंद एक और भी स्टडीज़ आती हैं जिन्होंने इसके ऊपर स्टडी किया। और स्टडी करने के बाद ये जो प्ले बेस्ड लर्निंग एक्सपीरियंस था, जिसके अंदर नॉलेज प्री स्कूल चिल्ड्रन के ऊपर जो दिया गया था हेल्दी ईटिंग फूड के बारे में, यूँ समझ लें कि प्री स्कूल के अंदर बच्चे को आपने एक तो अवेयरनेस देनी है और दूसरी उसकी हैबिट डेवलप करनी है। अब देखिए, जब हैबिट डेवलपमेंट की बात करते हैं तो आपकी हैबिट का ताल्लुक आपकी कॉग्निशन के साथ है, आपकी सोच के साथ है। आपकी सोच की जो कंटिन्यूटी होती है वो आपकी हैबिट बनाती है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं ताकि अगर आपको जो है ना अंदाज़ा हो जाएगा, फिर आपसे ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि हम प्रोसेस कैसे करते हैं, हम उस आउटपुट को कैसे लेना चाहते हैं। देखें, सबसे पहले जो मेरी सोच है वो मेरी फीलिंग्स को डेवलप करती है। मेरी सोच जो है वो मेरे वैल्यू सिस्टम के साथ अलाइंस है कि कौन सी चीज़ को मैं अच्छा समझना है, कौन सी चीज़ को मैंने बुरा समझना है। वो मेरी एक्शन जो है, जो सोच है और जो एक्शन है, they are interlinked with each other.
इसका मतलब हुआ पहले नंबर पे क्या है हमारे पास? सोच। सोच से क्या डेवलप हुआ? फीलिंग्स, इमोशंस। उससे क्या डेवलप हुआ? एक्शन। और कंटिन्यूटी इन दी एक्शन क्या हुआ गया? वो हैबिट बना। अब हम करना क्या चाह रहे हैं? हम चाह रहे हैं कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल है उसका जो हिस्सा है हेल्दी ईटिंग वाला, बच्चे को सबसे पहले जहन में उसके लिए डाल दें कि वो डिफ्रेंशिएट करे, ये हेल्दी फूड है, ये अनहेल्दी फूड है। उससे उसकी फीलिंग्स डेवलप हो जाएंगी कि मैंने हेल्दी फूड यूज़ करना है और अनहेल्दी फूड मैंने यूज़ नहीं करना। इसका मतलब ये हुआ हेल्दी फूड को वो गुड कह रहा है, अनहेल्दी को वो बैड कह रहा है। अब उसका एक्शन क्या होगा? उसका एक्शन ये होगा कि वो हेल्दी फूड की तरफ जाएगा, अनहेल्दी को इग्नोर करेगा। और इसकी जो कंटिन्यूटी होगी वो ये बनेगी कि वो अनहेल्दी फूड को इग्नोर करना शुरू कर देगा। उसकी हैबिट डेवलप हो जाएगी कि अपनी हैबिट में वो ये सोचना शुरू कर देगा कि नहीं, मैंने सिर्फ हेल्दी फूड ही इस्तेमाल करना है। और इसके इस्तेमाल से ये होगा कि उसकी वो जो कनेक्टिविटी डेवलप हो जाएगी, उसका नॉलेज, उसकी हैबिट, उसकी कनेक्टिविटी हो जाएगी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ जो कनेक्टिविटी हो जाएगी, इसका मतलब है कि वो जो सस्टेनेबल सोसाइटी का कंसेप्ट लेके चल रहे हैं वो पूरा हो जाएगा। यहाँ से अब स्वीडिश ने क्या किया? स्वीडिश ने भी जिस तरीके से तमाम ममालिक कर रहे हैं, ये नहीं कि ये सिर्फ स्वीडन कर रहा है, बल्कि स्वीडन के अलावा तमाम ममालिक जो हैं वो ये काम कर रहे हैं। हर एक का प्रोसेस मुख्तलिफ है। तो स्वीडन ने भी इससे रिलेटेड टीचिंग प्रैक्टिस के अंदर, टीचिंग ट्रेनिंग्स के अंदर, टीचिंग प्रोग्राम के अंदर, यूनिवर्सिटी के जो टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम है उनमें सबसे पहले टीचर्स को बताया, टीचर्स ने उसको अडॉप्ट किया, फिर उन्होंने बच्चों को बताया, फिर बच्चों के कंसेप्ट डेवलप किए और बच्चों की हैबिट डेवलप कर दी।